Hello everyone, good morning to all of you. Taiyari world के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं राकेश कुमार आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, पिछली कक्षा में हमने अक्षांश एवं अक्षांश रेखा के बारे में सीखा था, पढ़ा था। हमने इसके अलावा ताप कटिबंधों के बारे में सीखा पढ़ा था। आज हम सीखने वाले हैं क्या, देशांतर रेखा के बारे में। ठीक है, देशांतर रेखा एक बड़ी भूमिका निभाती है आ, ताप कटिबंधों के सॉरी समय कटिबंधों के निर्धारण में, टेम्परेचर टाइम के निर्धारण में। डेफिनेशन पर आते हैं दोस्तों। ये एक काल्पनिक रेखा होती है। आपने अक्षांश को भी एक काल्पनिक रेखा पढ़ा था। एक काल्पनिक रेखा है जो दोनों ध्रुवों को जोड़ती है। दोनों ध्रुवों को जोड़ने के साथ साथ इसकी क्या विशेषता है, ये लंदन के निकट ग्रीनविच है, ये ग्रीनविच से होकर गुजरती है। इसे हम क्या कहते हैं, देशांतर रेखा, या कह सकते हैं क्या, प्रधान देशांतर रेखा। प्रधान देशांतर रेखा क्यों कहते हैं, क्योंकि इसी के सहारे यह फिक्स किया गया है। आ, सभी देशों ने आपसी सहमति से इसी को प्रधान देशांतर माना है। इसका कारण क्या अभी आप आगे समझने वाले हैं। ठीक है, ये जो प्रधान देशांतर होता है इसको अन्य नामों से भी जानते हैं। कैसे कैसे जानते हैं, पहला है क्या, इसे कहते हैं जीरो डिग्री मेरिडियन। सारे नामों को याद रखना है, परीक्षाओं में कई बार कोई जरूरी नहीं कौन सा नाम उठाए तो आप इसको जानते रहिए। इसे क्या कहते हैं, ग्रीनविच रेखा भी कहते हैं, प्राइम लाइन भी कहते हैं। यानी प्राइम लाइन का मतलब क्या, प्रधान मध्याह्न रेखा। इसके अलावा हिंदी में इसे क्या कहते हैं, प्रमुख यामोत्तर रेखा। इन सभी नामों को याद रखना आप। जीरो डिग्री मेरिडियन की बात हो, ग्रीनविच लाइन की बात हो, प्राइम लाइन की बात हो, या हिंदी में प्रमुख यामोत्तर की बात हो, प्रधान मध्याह्न रेखा की बात हो, सारे टर्म एक ही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं इसको लेकर। प्रधान मध्याह्न रेखा की बात करें, जीरो डिग्री देशांतर या ग्रीनविच रेखा एक ही है, आपने पढ़ा ही अभी। इसकी कोणीय दूरी को उस स्थान का देशांतर कहा जाता है। हम आगे बढ़ते हैं। इसको ये अभी आपने एक टर्म पढ़ा था कि लंदन के निकट ग्रीनविच से होकर गुजरती है, ऐसा क्यों होता है, इसके बारे में थोड़ा हम मैप से समझते हैं। एक फिगर आप लोगों के सामने है, देखिए। इससे पहले हम बात कर लेते हैं थोड़ी सी कि यहाँ पर आप अगर देखें, ये नॉर्थ पोल, और ये साउथ पोल। अपनी डेफिनेशन में आपने पढ़ा था लंदन के निकट ग्रीनविच से होकर गुजरने वाली रेखा के सहारे जो कोणीय दूरी बनता है उसी को आप क्या कहते हैं? देशांतर रेखा। यहां पर देखेंगे जब ये दोनों ध्रुवों से होकर गुजरती है, कहने का मतलब कुछ ऐसी स्थिति बनेगी, है ना, ऐसी स्थिति बनेगी। और आपको क्या नजर आ रहा है यहाँ पर देखने पर यह मिल रहा है कि सारी रेखाएं जाकर ध्रुवों पर मिल जा रही हैं। जब ध्रुवों पर सारी रेखाएं मिल जा रही हैं, कहने का मतलब ये पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट रही हैं। पृथ्वी को दो बराबर भागों को बांट रही हैं। इसमें से किसी भी रेखा को उठाएंगे वह पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटेगी। कहने का मतलब प्रत्येक रेखा समान ही होती है, है ना। और जब दो गोलार्ध दो बराबर गोलार्धों में बांट रही हैं तो कंफ्यूजन ये होता है कि किसको मेन माना जाए, यानी प्रधान देशांतर किसी को माना जाए। इसीलिए सभी देशों ने मिलकर आपसी सहमति बनाई और आपसी सहमति के आधार पर एक रेखा यहाँ से ड्रा किया गया, एक काल्पनिक रेखा खींचा गया। वो कहाँ से गुजर रहा है? ग्रीनविच लाइन इसे कहा गया। ये गुजर रहा है। ब्रिटेन का नाम सुना है आपने, लंदन, ठीक है। इसी शहर के में एक वेधशाला है, इसी वेधशाला से होकर गुजर रहा है और इसी को कहा गया क्या? प्रधान देशांतर रेखा। जब प्रधान देशांतर रेखा कहा गया तो इसका मान कितना रखा गया? Zero degree. Zero degree क्यों रखा गया, इसकी कहानी हम आगे समझते हैं। देखिए, मुख्य देशांतर का मतलब यह है कि यहाँ पर जब सूर्य सबसे लंबो चमक रहा है, कहने का मतलब यहाँ पे बिल्कुल दोपहर का समय है। दोपहर का समय का मतलब बारह बजा होगा, है ना। इसी को मान लिया गया क्या, यह मुख्य देशांतर है। क्योंकि आपको एक चीज पता है, पृथ्वी की जो गति होती है, घूर्णन गति, वो कहां से कहां तक होती है? वेस्ट टू ईस्ट होती है, यानी वह पश्चिम से पूर्व की ओर गति करता है। और कैसे करता है? Anti clockwise. आपने इस चीज को पढ़ा है। पृथ्वी का जो घूर्णन होता है वह होता है पश्चिम से पूर्व की ओर और एंटी क्लॉकवाइज दिशा में। अब ध्यान दीजिएगा एक बात, यहां पर यह प्रधान देशांतर रेखा है। प्रधान देशांतर रेखा के डेफिनेशन आपने पढ़ा है, यह इसको दो बराबर भागों में बांट रहा है। यह आपका पूर्वी छोर होगा और ये पश्चिमी सिरा होगा, है ना। ये पूरब है और ये पश्चिम है। क्योंकि आप जानते हैं पृथ्वी की जो गति है वह पश्चिम से पूर्व की ओर होती है। अब ये प्रधान देशांतर रेखा है, प्रधान देशांतर रेखा यानी जीरो डिग्री है। जीरो डिग्री है तो जीरो डिग्री से आप जब पूरब बढ़ेंगे तो समय में परिवर्तन होगा कुछ, पश्चिम बढ़ेंगे तो भी समय में कुछ परिवर्तन होगा। वो परिवर्तन कैसे होगा और क्यों होगा, इसके बारे में हम बस थोड़ी देर में पढ़ने वाले हैं। इससे पहले आप जो देशांतर रेखाएं हैं उनकी थोड़ी सी विशेषताओं के बारे में पढ़ लीजिए, उनकी गणना कैसे की जाती है इसके बारे में पढ़ लीजिए, फिर आगे हम बढ़ने वाले हैं, ठीक है।
हम बात करते हैं देशांतर रेखा की विशेषताओं की। देशांतर रेखा की जो सबसे बड़ी विशेषता होती है उसका हम कैलकुलेशन कहां से कहां तक करते हैं? नॉर्थ से साउथ, कहने का मतलब उत्तर से दक्षिण। आप यहाँ पे मिक्स मत करिएगा। जब हमने पढ़ा था क्या अक्षांश, तो अक्षांश की गणना हम ऐसे करते थे, कैसे? लेटे हुए, याद है आपको? ऐसी रेखाएं जो लेटी हुई हैं उसे क्या कहेंगे? लैटिट्यूड यानी अक्षांश रेखाएं। यहाँ पे जब बात करेंगे लंबी रेखाओं की, लंबी रेखाओं की जब बात की जाएगी उसे क्या कहा गया था? Longitude यानी देशांतर रेखा। Longitude का मतलब सारी रेखाएं जाकर मिल रही हैं कहां पर? नॉर्थ और साउथ पोल से, है ना, लंबवत जा रही हैं। देखिए इसकी गणना हम कहां से कहां तक करेंगे? नॉर्थ से साउथ। अक्षांश की हम कहां से कहां तक किए थे? ईस्ट वेस्ट, यानी अक्षांश रेखाएं पूरब पश्चिम, और देशांतर की बात हम जब कह रहे हैं नॉर्थ साउथ यानी उत्तर से दक्षिण। ठीक है, दूसरा कैलकुलेशन हम करेंगे, दूसरी प्रॉपर्टी, ये सेमी सर्कुलर होती है। सेमी सर्कुलर का मतलब अर्धवृत्ताकार। क्या होती है? अर्ध वृत्ताकार। अर्धवृत्ताकार का मतलब जितनी भी देशांतर रेखाएं हैं वो अर्धवृत्त का निर्माण करती हैं। कहने का मतलब सभी देशांतर रेखाएं पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती हैं। ठीक है, पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती हैं। अगली विशेषता क्या है? सभी देशांतर रेखाओं की लंबाई एक समान होती है। महत्वपूर्ण बिंदु है, सभी देशांतर रेखाओं की लंबाई एक समान होती है। एक समान क्यों होती है? देखिए यहां पर अभी आपने सीखा था क्या, इसे देखिएगा। यहां पर जैसे ये ग्रीनविच ग्रीनविच लाइन है, यहाँ पे ग्रीनविच लाइन ये पीछे भी होगा, है ना, पीछे भी होगा, या इसको दो बराबर भागों में बांट रहा होगा। क्लियर है बात? पीछे जब दो बराबर भागों में बांट रहा होगा, यहाँ पे इस लाइन को अगर हम देखेंगे, ये लाइन भी ऐसे आगे बढ़कर पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट रही है, यानी इसकी लंबाई सबकी बराबर है। सारी देशांतर रेखाएं पृथ्वी को जब दो बराबर भागों में बांट रही हैं, इनकी लंबाइयां क्या हैं? बराबर। आगे बढ़ते हैं, आपने यहाँ पे सीख ही लिया सभी देशांतर रेखाएं क्या? अर्धवृत्त यानी सेमी सर्कुलर। एक बात और है, अभी आपने इसको पहले पढ़ा ही है कि सभी देशांतर रेखाएं जाकर ध्रुवों पर मिल जाती हैं। भाई ध्रुवों पर जाकर मिल रही हैं तभी तो पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट रही हैं। दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी विषुवत रेखा पर इतनी होती है और ध्रुवों पर जीरो होती है। ध्रुवों पर जीरो क्यों होती है? क्योंकि जब ये जाकर ध्रुवों पर मिल ही जा रही हैं, जैसे ये एक देशांतर रेखा है मान लेते हैं, यह एक डिग्री है, इसको हम मान लेते हैं क्या, एक डिग्री देशांतर रेखा है।
यहाँ पर यह विषुवत रेखा है, विषुवत रेखा पर इसकी दूरी कितना आपने माना है, कितना आपने मापा है, 111.3 किलोमीटर। लेकिन आप जैसे ध्रुवों की तरफ जाएंगे ये देशांतर रेखा ऐसे जाकर नॉर्थ पोल पर मिल जा रही है। इधर कहाँ मिल जा रही है, साउथ पोल पर। आप कैलकुलेशन जो करते हैं, जो गणना करते हैं, किसके सहारे करेंगे, ये जो प्रधान देशांतर रेखा है इसी के सहारे करेंगे। और जब प्रधान देशांतर रेखा पर जाकर मिल ही जा रही है तो उसके बीच डिस्टेंस कहाँ रह जाएगी, जीरो हो जाएगी ना। इसलिए ध्रुवों पर इसकी लंबाई कितनी होती है, जीरो। प्रश्न में कई बार पूछा जाता है देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी ध्रुवों पर कितनी होती है, है ना। तो आपको आंसर, आंसर में विकल्प कई दिया रहेगा, आपको विकल्प याद रखना होगा कि ध्रुवों पर इसकी दूरी कितनी होती है, जीरो। अगर विषुवत रेखा पर बात करेंगे 111.3 होती है, ध्रुवों पर कितनी होती है, जीरो। आगे हम गणना की बात करते हैं, अक्षांश रेखाओं की गणना कैसे करते हैं, डिग्री, मिनट और सेकंड में। जैसे अक्षांश रेखाओं की गणना डिग्री, मिनट और सेकंड में करते थे, वैसे देशांतर रेखाओं की भी गणना डिग्री, मिनट और सेकंड में करेंगे। आप इन चीजों को नोट करते रहिए। नोट करने से फायदा ये होगा आपको जब क्विक रिवीजन करना होगा एग्जाम के टाइम में तो आसानी होगी। देशांतर रेखाओं की संख्या की हम बात कर लेते हैं, इसकी गणना कैसे करते हैं। संख्या बताने से पहले एक दो फैक्ट आप समझ लीजिए। सीधे सीधे प्रश्न ये पूछे जाते हैं। आपने एक चीज जाना था, ठीक है, यह क्या है, नॉर्थ पोल और यह है साउथ। यह जीरो डिग्री अक्षांश है, यह जीरो डिग्री अक्षांश है, और ये वाली जो चीज है ये ये आपका जीरो डिग्री देशांतर। चलिए, देशांतर एवं अक्षांशों में एक संबंध होता है, वो बहुत महत्वपूर्ण संबंध होता है कि देशांतर और अक्षांश रेखाएं एक दूसरे को हमेशा समकोण पर काटती हैं। समकोण का मतलब 90 डिग्री पर काटती है, 90 अंश पर काटती है। 90 अंश पर काटने का आशय यह है, जैसे किसी आ, किसी स्थान की एग्जैक्ट लोकेशन प्राप्त करनी हो, जैसे यहाँ पर कोई एक देशांतर रेखा गई है और यहाँ पर एक अक्षांश रेखा भी एक सॉरी यहाँ पर कोई अक्षांश रेखा गई है, यहाँ पर यह देशांतर रेखा इसको इस स्थान पर काट रही है, ये जो बिंदु होगा इसकी वास्तविक स्थिति होगी, वास्तविक दूरी होगी। हम बात करने वाले हैं देशांतर रेखाओं की गणना करने की। जब इसको जीरो डिग्री को मान लिया गया है कि यह प्रधान देशांतर है, जब प्रधान देशांतर इसे मान लिया गया है तो इसके ठीक पीछे इसके ठीक पीछे इसके जो प्रतिध्रुवस्थ होगा यानी एंटीपोडल होगा वह कितना होगा, 180 डिग्री। कितना होगा, 180 डिग्री, यानी जीरो डिग्री के ठीक अपोजिट कितना होगा, 180 डिग्री। बात समझ में आई इसको?
जब 180 डिग्री होगा, अब कैलकुलेशन करने की बात आएगी, अच्छा देशांतर रेखाओं की संख्या कितनी होती है, तो यहां से गणना हम शुरू करेंगे। कहां से? यह पहली देशांतर रेखा हो जाएगी, ऐसे यह दूसरी हो जाएगी, तीसरी हो जाएगी, ऐसे ग्लोब के पीछे जाते जाते कहां तक गिनेंगे? 179 तक, 179 तक, ठीक है। यानी अगर हम पूर्वी दिशा की बात करें, यह आपका पूरब है या पश्चिम है, तो पूरब में आप गिनते हुए कहां तक जाएंगे? एक सौ उन्यासी तक, यानी 179 तक। कितना मिल गया? 179। इसी तरह से प्रमुख याम्योत्तर या कह सकते हैं जीरो डिग्री मेरिडियन या ग्रीनविच से जब आप पश्चिम दिशा में गिनेंगे तो ऐसे पहला एक होगा, फिर दो होगा, ऐसे कहां तक जाएंगे? 180 मिलेगा लास्ट में। 180 से पहले तक आप गिनेंगे कितना? 179, ठीक है। देखिए ये पूर्वी दिशा में आपने गिना है और ये गिना है आपने पश्चिमी दिशा में। इसके अलावा दो बचा हुआ अभी, एक क्या है? जीरो डिग्री मेरिडियन, संख्या में एक है, इसको ऐड कर देंगे, और एक बचा है क्या जो पीछे था इसके 180 डिग्री। टोटल करेंगे कितना होगा? 360। यानी देशांतर रेखाओं की संख्या की बात करें, देशांतर रेखाओं की संख्या कितनी हो जाएगी? 360। कैसे हुआ? आपने कैलकुलेट किया, पूरब में कहां तक गिनेंगे? 179 तक, पश्चिम में भी 179, 180 तक इसलिए नहीं गिन रहे कि 180 तो कॉमन होगा ना, दोनों को पड़ेगा। जब दोनों के साइड से हम गिनेंगे तो दो बार कैलकुलेशन हो जाएगी, जो कि गलत होगा। ऑप्शन में आपको कई बार दे दिया जाएगा, 361 भी ऑप्शन में रहेगा। कई स्टूडेंट गलती करके चले आते हैं कि देशांतर रेखाओं की संख्या 361 होती है। 361 नहीं होती है, कितनी होती है? 360। कैसे होती है आपने यहाँ पर समझा है। आगे चलते हैं, एक नोट है, नोट क्या है? एक सौ अस्सी देशांतर रेखा को अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा कहते हैं। क्या कहते हैं? अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा। सीधे सीधे प्रश्न पूछा गया है कि अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा किसे कहते हैं, क्या लिखेंगे? 180 अंश देशांतर। 180 अंश की जब बात आएगी तो एक चीज आपको और ध्यान रखना है, यहाँ पर देख रहे हैं 179 ईस्ट लिखा है, यहाँ पर वेस्ट लिखा है, लेकिन 180 अंश जो होता है यह ईस्ट भी होता है और वेस्ट भी होता है। क्यों होता है यहां से आप समझिए कि यहाँ पर आपसे आप एक से कैलकुलेट करते हुए गिनते हुए कहां तक जाएंगे? एक सौ उन्यासी तक, 179 तक। इसके बाद नंबर आया किसका? 180 का। यानी आप पूर्वी दिशा में कहां तक गिन रहे हैं? 180 तक। 180 को क्या लिखेंगे? 180 ईस्ट। इसी तरीके से जब हम पश्चिम दिशा में गिनेंगे 179 के बाद आएगा 180, तो 180 क्या है? वेस्ट। यानी जब हम पश्चिम दिशा में गिनेंगे तो वेस्ट होगा, पूर्वी दिशा से गिनेंगे ईस्ट होगा। अब दोनों को, क्योंकि यह ईस्ट भी है वेस्ट भी है, इसलिए हम इसको पूर्वी देशांतर भी कहते हैं और पश्चिमी देशांतर भी कहते हैं। यही है आपकी अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा। तो परीक्षा में कभी-कभी यहां पर ऑप्शन दे देगा, जैसे निम्नलिखित में से कौन सी अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है, है ना, तो विकल्प में आपके दे देगा, मिटा दें इसको, आई थिंक समझ गए होंगे सब। विकल्प में आपके जैसे दे दिया गया निम्नलिखित में से कौन सी अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है, विकल्प में एक दे दिया 180 डिग्री ईस्ट, 180 डिग्री ये दूसरा ऑप्शन है वेस्ट, और तीसरा दे दिया गया 180 डिग्री ईस्ट वेस्ट दोनों, और दे दिया गया नन ऑफ these, यानी इनमें से कोई नहीं। क्या लगाएंगे आप? ईस्ट लगाएंगे तब भी गलत है, वेस्ट देखिए सही तो है, अगर ये दोनों ऑप्शन नहीं होते तो ये सही था, या ये दोनों नहीं होते तो ये सही था। यहाँ पर ईस्ट और वेस्ट दोनों का ऑप्शन दिया है, इसलिए यही वाला ऑप्शन आपका सही होगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। अक्षांश एवं देशांतर रेखाएं एक दूसरे को 90 अंश पर काटती हैं, ये बात अपने आप में सीख, अभी आपने सीख लिया, ठीक है। देखिए 90 अंश पर कैसे काटती है आप देख ही रहे हैं, ये आपकी हैं अक्षांश रेखाएं, ऐसे जो हॉरिजॉन्टल हैं लैटिट्यूड, और ऐसे जो हैं उसे क्या कहेंगे, देशांतर रेखाएं। यहाँ पर आ, सभी अक्षांश एवं देशांतर रेखाएं जो एक दूसरे को काट रही हैं, इनके बीच जो बनने वाला कोण है 90 अंश, यानी एक दूसरे को समकोण पर काट रही हैं। आई थिंक यहाँ तक बात समझ में आ गई होगी। आपने देशांतर रेखा के बारे में सीखा, क्या सीखा? ग्रीनविच के साथ, ग्रीनविच रेखा के साथ जो कोणीय दूरी बनती है उसी को हम कहते हैं क्या, देशांतर रेखा। देशांतर रेखा को अन्य नामों से जानते हैं, जीरो डिग्री देशांतर, ग्रीनविच रेखा, या आप कह सकते हैं प्रमुख याम्योत्तर रेखा यानी मेरिडियन रेखा। हाँ, इतने नामों से इसको जानते हैं। इन नामों की जब बात होगी तो आप इनको एक ही समझिएगा। दूसरी चीज आपने सीखा, जीरो डिग्री देशांतर के जो ठीक विपरीत होता है प्रतिध्रुवस्थ यानी एंटीपोडल। एंटीपोडल की बात करें, एंटीपोडल क्या होता है? एंटीपोडल अगली क्लास में एंटीपोडल को हम डिटेल में बताएंगे। एंटीपोडल का मतलब किसी एक देशांतर के ठीक विपरीत जो आएगा। जैसे अगर हम ये मान लें, ये मान लेते हैं, ये आप तो समझ ही रहे नॉर्थ पोल है, अगर ये मान लेते हैं 30 अंश है, है ना, 30 अंश देशांतर है, तो 30 अंश देशांतर के ठीक विपरीत यानी उस साइड पर, उस साइड पर पीछे जो पड़ेगा 30 अंश, इसी को कहेंगे क्या, एंटीपोडल, प्रतिध्रुवस्थ, यानी उसके ठीक विपरीत जो होगा। ऐसे ही एक ये जीरो डिग्री है, जीरो डिग्री के ठीक विपरीत क्या होगा, 180 होगा, यानी पीछे साइड पड़ेगा 180 होगा। कहने का मतलब आप जानते हैं देशांतर रेखा पृथ्वी को दो बराबर गोलार्धों में बांटती है, तो एक हिस्सा तो आपके सामने नजर आ रहा, जो पीछे वाला हिस्सा होता है उसी को क्या कहते हैं, प्रतिध्रुवस्थ यानी एंटीपोडल। तो प्रतिध्रुवस्थ यानी एंटीपोडल। अब यहाँ पर 180 की बात की गई, यानी जीरो डिग्री के विपरीत क्या है, जीरो के विपरीत 180, यह प्रतिध्रुवस्थ होगा, और 180 डिग्री को हम कहते हैं क्या, अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा। ठीक है, दो फैक्ट और आपको बता दे रहे हैं, दो फैक्ट आप याद रखिएगा, ऐसे ही कई परीक्षाओं में पूछा गया सीधे सीधे। देखिए जीरो डिग्री है, इसे हम कहते हैं क्या? नून मेरिडियन, नून मेरिडियन मतलब मध्याह्न देशांतर, ये आपने अभी पढ़ा था, मध्याह्न देशांतर। इसके विपरीत होता है कितना? 180 डिग्री। इसी को हम कहते हैं क्या? अर्धरात्रि का देशांतर, अर्धरात्रि का देशांतर। और इसी को क्या कहते हैं? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा। आई थिंक यहां तक बात समझ में आई होगी। इसके आगे की बात हम अगली क्लास में करेंगे। आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगली कक्षा में हम पढ़ेंगे देशांतर और समय के बारे में। बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है कि देशांतर के साथ हम समय को कैसे कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।